नमस्ति दोस्तों होम टेकोर के जो भी आइटम मैंने बनाये हैं इसके पीछे मैंने एक भी पैसा खर्श नहीं किया घर में रखे हुए चीजों से ही मैंने इन्हें सजाया है घर को सजाने के लिए हमेसा खर्श किया जाए ये जरूरी नहीं है दो रखे वे कार्टबूर्ट बॉक्स को ही मैंने सरकल सेप में काटा वाल्ट पुट्टी की डो मैंने पहले बनाया और इस कार्टबूर्ट की वाक्स की उपर कुछ डिजाइन बना ली उसके उपर मैं वाल्ट पुट्टी को पतले पतले करके चिपका लिए और नुकिली चीज से उसके उपर हलका सा टेक्स्टेर में डाल दी पिर कट मीरर से मैंने इसे सजा दिया बहुत ही आसाने से एक वाल्ट एग और आइटम बनकर तयार हो गया ये भी आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिएगा मैं इसे अलग-अलग तरीके से सजा के आपको दिखा रही हूँ कौन सा जादा अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा सेकंड डियाबाई के लिए भी मैंने वाल्ट पुट्टी का ही यूज किया है वाल्ट पुट्टी को दो अलग-अलग सेप में बना के मैं सूखने के लिए छोड़ दी थी एक रिन पूरा सूखने के बाद इसे मैं अलग-अलग कलर से अक्रेलिक कलर से कलर कर ली थोड़ा और सुदर बनाने के लिए कहीं-कहीं पे इसमें मैंने कट मेरर चिपका दिया जिसे यह और सुदर लगने लगा एक छोटे से पाइप के टुखडे के उपर मैंने जूट रोप लपेट लिया और इन सभी बिट्स को धागे में पिरो के उस पाइप के उपर मैं बान दी कुछी मिन्टों में वोल्ट कर बनकर तैयार हो गया घर के बाहर इंट्रेंस एडिया के दरवाजे के पास मैंने इसे लटकाया है ये रात में भी उतनी ही सुन्दर लग रही थी और सुबह तो ये और भी अच्छी लग रही थी मैंने अपने बनाए हुए दोनों हूम डेकॉर आइटम को एक साथ लटका के आपको दिखा रही हूँ कि ये साथ में कैसे दिखाई दे रहे हैं ये आपको ऐसे अच्छा लग रहा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और बनाना तो ये बहुत ही आसान है आप भी ट्राइ करिएगा और अपने हाथों से बने हुए चीजों से घर को सजाने में बहुत ही अच्छा लगता है और तीसरा डियाई वाई तो मेरा इतना आसान है जिसे एक्स्प्रेइन करने की भी जरूरत नहीं है बस बॉटल के ऊपर मैंने उसी वाल पुट्टी के छोटे-छोटे गोल-गोल सर्कल बनाके फेविकौल से चिपका दिया उसे मैंने फेविक्रील कलर से कलर कर दिया है सूखने के बाद उसके उपर मैं मिरर लगा दी देखिए एक सिंपल सा बॉटल कितना खुबसूत रा पनकर तयार हो गया है आपको ये दिये मेरा ये सब आइडिया अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा लाइक करेगा और कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपको ये सारी आइटम कैसी लगी थैंक यू